गुड मॉर्निंग एवरीवन बच्चों, आप अपनी हिंदी की बुक में पेज नंबर 38 खोलिए। वहाँ पर हम मकड़ी रानी कविता पढ़ेंगे। बच्चों, यहाँ पर देखिए दो छोटे बच्चे हैं, उन्होंने मकड़ी को देखा जाल बुनते हुए। तो दोनों बच्चे मकड़ी से पूछ रहे हैं कि मकड़ी रानी, तुम इतना सुंदर जाल कैसे बना लेती हो? बच्चों, आपको ये एट लाइन लर्न करनी है और आपको ये लिखनी भी है अपनी कॉपी में। आज का होमवर्क है आपका कि आपको कविता को अपनी कॉपी में लिखना है। ठीक है बच्चों, अब हम पढ़ते हैं। मकड़ी रानी मकड़ी रानी, बतलाओ तो प्रश्न हमारा, कैसे तुमने जाल बुना है, इतना सुंदर इतना प्यारा, जिससे जाल बुना वह धागा, भला कहाँ से लाती हो, बुनने वाली जो मशीन है, वह भी कहाँ छिपाती हो। एक विनती तुमसे मेरी है छोटी सी, सुनो ज़रा, मैं पतंग का धागा दे दूँ, मेरे कपड़े बुनो ज़रा। तो थी ना ये प्यारी सी कविता, किसने लिखी है? लक्ष्मी शंकर वाजपेयी जी ने लिखी है। तो बच्चों, यहाँ पर छोटे छोटे बच्चों ने देखा कि मकड़ी ने सुंदर सा जाल बुना है, तो उससे पूछ रहे हैं कि मकड़ी रानी, तुम इतना सुंदर जाल कैसे बना लेती हो और जाल बुनने के लिए तुम धागा कहाँ से लाती हो और जो बुनने वाली मशीन है वह कहाँ छिपा कर रखती हो। और बच्चों को लग रहा है वो इतना सुंदर जब जाल बुनती हैं तो कपड़े भी बड़े सुंदर बुनेंगी। तो उनसे विनती कर रहे हैं कि हम अपने पतंग का धागा दे दें और तुम्हें, मकड़ी रानी, हम तुम्हें अपने पतंग का धागा दे दें, उससे तुम हमारे कपड़े भी बुनो। तो बच्चों, आपको ये कविता पढ़नी है और लिखनी है, याद करनी है। ठीक है बच्चों।